हाय फ्रेंड, मेरा नाम आकाश है और आज के इस वीडियो में मेरे पास है पोको M2, जिसमें कि प्रॉब्लम है गाइस स्लो चार्जिंग की। कस्टमर का कहना है कि चार्जिंग इंडिकेशन प्रॉपर है, फ़ोन पूरी तरीके से ऑन है, बट जो है ना बहुत स्लो चार्ज होता है। तो उसी को डायग्नोस करेंगे और देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम होता है। As a technician step by step जो है वो सारी चीज़ों को फॉलो करेंगे। तो देखो सर, सबसे पहला जो बात है वो ये है कि सबसे पहले जो है ना हमें चार्जिंग पिन को ही देखना है, क्योंकि मोस्टली जो होता है वो फ़ोन में चार्जिंग पिन के अंदर प्रॉब्लम हो या उसके बाद स्टेप फॉलो करेंगे, बट पहले तो चार्जिंग पिन की तरफ जाएंगे। तो यहाँ पे मैं फटाफट से फ़ोन को डिसेबल कर लेता हूँ। डिसेबल करने के बाद जो है सारे स्क्रूज़ को रिमूव करेंगे। यहाँ पे फ़ोन के बैक पैनल को ओपन करने के बाद सारे स्क्रू को रिमूव करेंगे, इसके सब बोर्ड को निकालेंगे और चेक करेंगे कि चार्जिंग पिन की क्या कंडीशन है और किस तरीके से जो है ना नॉर्मली ये जो है गाइस वो 0.60 एम्पेयर कंजप्शन कर रहा था, तो it mean कि बहुत स्लो चार्ज हो रहा था, ठीक है। तो ऐसे में जो है ना इसके DPDM की लाइन में जो है वो प्रॉब्लम हो सकती है या फिर चार्जिंग पिन में कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम होगी, वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। तो आप वीडियो में बने रहो और देखेंगे चार्जिंग पिन की कंडीशन क्या है। तो यहाँ पे मैंने सब बोर्ड को निकाल दिया और अब ये देखिए, अब चार्जिंग की जो है सब बोर्ड की कंडीशन मैं आपको माइक्रोस्कोप में दिखाता हूँ। देखिए सारे पिन जो है वो ट्रैक पूरी तरीके से जल चुके हैं। ये ऐसा क्यों होता है गाइस, वाटर लॉग्स में अगर जब चार्जिंग पिन में थोड़ा बहुत पानी जाने के बाद जो है वो कस्टमर चार्जिंग को लगाता है तो ऐसी प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। चार्जिंग पिन पे पूरा कार्बन आ गया है। मैं आपको अंदर दिखाता हूँ, देखिए इसके अंदर कितना कार्बन है, वाटर लॉग्स हुआ है, ठीक है। तो हो ना हो गाइस, प्रॉब्लम जो है वो हमारी चार्जिंग पिन से ही है। अब नॉर्मली कारीगर क्या करते हैं, मार्केट में जो है ना वो सब बोर्ड अवेलेबल है तो सब बोर्ड लगा देते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि एज अ टेक्नीशियन आपको चार्जिंग पिन ही चेंज करनी चाहिए, क्योंकि सब बोर्ड लगाने से क्या प्रॉब्लम होती है, कस्टमर को नेटवर्क की प्रॉब्लम होगी, उसको नेटवर्क अच्छा नहीं मिलता। मार्केट का जो लोकल सब बोर्ड होता है वो सस्ता बनने के हिसाब से जो है ना उसमें बहुत सारे कंपोनेंट को बाईपास किया जाता है। तो इसीलिए जब भी आपके पास कोई भी फ़ोन आए, अगर पॉसिबल है तो आप उसकी चार्जिंग पिन को रिप्लेसमेंट करें। अब चार्जिंग पिन कैसे रिप्लेसमेंट करनी होती है, तो देखिए पहली बात तो इसके पीछे ब्लैक पेस्ट लगा होता है, तो ऐसे में अगर आप ज़बरदस्ती उठाओगे तो कहीं ना कहीं ट्रैक डैमेज होने का चांसेस है। इसीलिए आप अच्छी तरीके से हिट करो, ठीक है। आपको उस टाइम पे ध्यान देना है बाकी के कंपोनेंट पे, चार्जिंग पिन पे कोई ध्यान नहीं देना है क्योंकि वो ख़राब है, जल जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे हमने जो है ना वो ऑलमोस्ट 380 टेम्परेचर रखा था मेरे काड़ा की SMD में, और मैंने बहुत अच्छे से हीट दिया। तो ये देखो ऑटोमेटिक जो है वो रिमूव हो गया। जैसे ही रिमूव हो जाए आपको पेस्ट लगा के जो है ना एक लेआउट क्रिएट करना है। जब आप चार्जिंग पिन नया वाला लगाओगे तो वो लेयर जो है ना थोड़ा सा मोटा होगा तो आसानी से स्टिक होगा, क्योंकि देखिए आप मतलब 20-22 पिन से ज़्यादा होता है। तो इस तरीके से आपको जो है ना पेस्ट लगा के पहले तो एक लेयर इसके ऊपर भी क्रिएट कर लेनी है, ताकि जब ये सोल्ड हो बोर्ड पर तो एक प्रॉपर पकड़ बनाए, क्योंकि हम जो है ना टाका मारेंगे तो वो उतना अच्छा नहीं लगता, इसीलिए जो है ना आपको इस तरीके से करना है। अब SMD से सरफेस को काफ़ी अच्छा हिट देना है, जो बोर्ड सब बोर्ड का सरफेस है। और उसके बाद ये देखिए प्रॉपर सेट हो जाएगा। जैसे ही सेट हो जाए थोड़ा सा आपको हिला डुला देना है, क्योंकि हिलाने डुलाने से क्या होगा, जो लेयर आपने बनाई है वो प्रॉपर एक दूसरे से अटैच होगी और स्टिक हो जाएगी, ठीक है। अब स्टिक होने के बाद जो है ना आपको चार्जिंग पिन को इस तरीके से देखना है, जो पिन्स हैं वो हिल तो नहीं रही है। अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखिए इस तरीके से आपको एक एक पिन को देखना है, तो ये बहुत सारी पिनें जो है ना वो हिल रही है, तो it mean कि मुझे अभी शोल्ड करनी पड़ेगी। शोल्ड करने के लिए आप इस पर पेस्ट लगाओ। पेस्ट लगाने के बाद शोल्डर से ऐसे देखो, अभी मैं पेस्ट लगा रहा हूँ। पेस्ट लगाने के बाद मैं शोल्डर से इस तरीके से ऐसे रफ़ करूँगा खाली ना, तो वो ऑटोमेटिक, क्योंकि हमने ऑलरेडी लेयर बनाया है तो वो प्रॉपरली स्टिक हो जाएगा और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो ये काफ़ी सेफ़ तरीका है और जनरली एक बार में आपको रिज़ल्ट देगा। अब मेरा कॉन्फिडेंस इतना हाई है ना गाइस कि मैं अभी ये लगा लगा के इतना प्रैक्टिस हो चुका है कि मैं ये डैम श्योर बोल सकता हूँ कि सारी पिन प्रॉपर सोल्ड है और ये फ़ोन काफ़ी अच्छा एम्पेयर लेगा, मुझे और कुछ चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी तरीके से आप भी जो है ना प्रॉपर सोल्ड कर लो, ठीक है। जब वो प्रॉपर स्टिक हो जाएगा, जैसा मैं आपको वीडियो में करके दिखा रहा हूँ, सिंपली आपको इसी तरीके से फॉलो अप करना है। जब आप इस तरीके से पूरा रिपेयर करोगे और पूरा जो है ना लगाओगे, तो देखिए यहाँ पे अभी जो है मैं बोर्ड में सेट करके आपको दिखाता हूँ कि हमारी प्रॉब्लम क्या सॉल्व हुई है। देखिए 1.2 एम्पेयर आपको जो है वो मशीन में देखने को मिल रहा है। It mean कि हमारी जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से सॉल्व हो गई है। और इस तरीके से जो है ना पोको M2 में हमने जो है वो स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व किया। ऐसा नहीं है कि स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम चार्जिंग पिन से ही हो, और भी बहुत सारे स्टेप हैं, लेकिन प्राइमरी स्टेप में ही आपका फ़ोन रिपेयर हो जाता है। तो आगे की स्टेप के बारे में हम जो है वो इन फ्यूचर देखेंगे, जब जैसे जैसे मेरे पास फ़ोन आएगा। होप सो कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। आपको किस तरीके से चार्जिंग या सिंपल स्टिक आप कह सकते हो कि C pin को किस तरीके से आपको रिप्लेसमेंट करना है, वो एक प्रॉपर वे मैंने इस वीडियो में आपको दिया है। तो ओवरऑल अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करना। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप mobile repairing tips and tricks के लिए मुझे सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि मैं ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियोस लगातार अपने इस चैनल पे लाते रहता हूँ, जिससे आप कुछ ना कुछ ज़रूर समझ पाएंगे। ठीक है, thank you.